एक चीज में हर एक student को कहता हूँ और वो आज में आप लोगों को भी कहूंगा कि जो knowledge है वो हर एक student के पास almost होता है वो बिशिक science का student है बिशिक science का student नहीं है बिशिक IR का student है पाक अफेर का है क्रेंट अफेर का है कोई भी student है तो उसके पास knowledge है प्रॉब्लम वहां पे राइज होती है जब आप उसको represent करने की कोशिश करते हैं जब आप present करते हैं जब प्रिजेंट करते हैं तो हम किसी और angle से present कर रहे होते हैं और जो हमसे demand की जा रही होती है किसी औरे से कीजली उन्वे छीज़ाने के शीजों को हमारे आप ल Lords देखेंगे तो आप कोर्स से कबर लिया होगा तो को समधिन ‑‑ अगर आप चीजें देखेंगे तो आपको एक चीज नजर आएगी कि जिस तरह आपके पास सबसे पहला पोर्शन है फिजिकल साइसे का, फिजिकल साइसे में जो सबसे पहली आउट लाइन है, that is, अब आप इस पूरी आउटलाइन को देख लें, तो इस आउटलाइन के अंदर फर्दर एट टू नाइट टू नाइट टू टॉपिक्स हैं, तो आप हर टॉपिक को कम्पीटली कवर नहीं कर सकते हैं, तो आप ने सिरफ उतना पढ़ना है, कि आपके five marks आते हैं, अब problem या आती है, कि हम five marks के लिए नहीं पढ़ने होते हैं, हम जहन में यह बना के बैटी होते हैं, हमने आज के ही दिन में सारे का सारा काम कर लें, तो ऐसा नहीं करना, general science and ability में confined area है, देखे, एक छोटी सी example है, मैं हर class में दिया करता हूँ, मैं आज आपनों को भी बताऊँगा, तो कहीं पी ये चीज़ चेंज नहीं होती है, तो एक बात अपने जहन में clear करने के इसके लिए एक ही specified book है, उसी book को आप पढ़े, एक्स्ट्रा detail में जाने की कोई जरूरत नहीं है, आपने जो question attempt करना है, वो five marks के लिए attempt करना है, तो five marks के लिए जब question attempt करना है, तो उतनी ही त्यारी करें, उससे ज्यादा इसको पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ये कुछ छोटी छोटी tips है, बिल्कुल छोटी अगर आप इनके उपर focus करेंगे, आपको समझ आने शुरूर दिगे, for instance, हमारे पास question आ जाता है, differentiate between renewable and non-renewable energy resources, और उसके बाद कहा देता है, जी explain करें, further explain करें, hydroelectric और geothermal stations, जीके ये powerhouse, तो जब हम उनको explain करने लगेंगे, देखें, एक question है, five marks का है, उसको further दो parts में divide कर द आपने चार से पांच pages ने लिखने, ठीक है, सबसे जादा जो problem होती है, students को कहां पर होती है, कि जी हमें pages का नहीं पता कि हमने length कितनी maintain लखनी है, हमने एक page लिखना है, हमने दो page लिखने है, हमने तीन page लिखने है, तो इसमें मैं आप लोगों को कुछ छोटी छोटी वाते तो यहां तक तो हमने जनरल एक overview ले लिया है, हमने चीजों को देख रहा है, कि students कि क्या problems होती है, कहां पर वो lag कर रहे होती है, हम यह देख लेते हैं, कि एक दोगा course का एक जल्दी से overview ले रहे हैं, अगर course को हम divide करें, तो major three areas में हम divide करते हैं, जो सबसे पहला area है, that is MCQs का औरिम्ट का portion, number two आपके पास general science का portion, number three आपके पास general ability का portion, ये तीन total आपके important लगाज है, जो general size का portion है, उसमें आपके पास चार question आएगे, चार में से आपने दो attempt करने होगे, और हर question के फदर आपके पास चार पर्टे, clear हो गया, no.' टु, आपके पास आजएता है ability का portion, ability का portion में आपके पास अगें 40 marks का वा आपका पोर्शन हो बहुत ही ज़दे इंपॉर्टन है अब इसको अगर बिल्कुल ठीक अटेंप्ट करेंगे तो आपको complete marks मिल जाएंगे अगर आप उसके इंदर कोई करने के बाद आप उन चीजों को काइंडली नोड़ डाउन करते जाएंगे अपने पास मैं आपको important questions भी आज लिखवा दूँगा उन questions को आप लोगों ने लाजमी अपने time पे देखना है आपके पास general general areas हैं जिनको हमने जल्दी जल्दी से देखना है सबसे पहला है आप लोगों के पास physical sciences physical sciences के portion में आपके पास कौन कौन सी चीज़े important हैं उनको हम अपने पास list down कर लेंगे इसमें जो सबसे पहली outline है that is constituent structure ठीक है number two आपके पास जो आ जाती है that is process of nature process of nature नमबर त्री आपके पास आ जाती है natural hazard and disaster ठीक है number four आपके पास आ जाती है renewable and non-renewable energy resources यह energy resources जिसको हम पढ़ते है renewable energy resources similarly आपके पास next आ जाता है that is modern materials इससे पहले आप लोग के पास जो है chemical bonding है इन topics में अगर देखा जाएए इन questions में अगर देखा जाएए इन outlines को अगर refer करो मैं और हम यह देखना चाहें कि कौन कौन सी इरिया आपके important है तो उनमें जो सबसे पहला है that is constituent structures के अंदर जो इस तफ़ा के लिहाँ से important है that is big bang theory Big Bang Theory में को mostly जब हम explain करते हैं तो याद रखेंगे paper में जब भी explain करेंगे तो paper attempting का जो एक question का format होगा वो end में मैं आप लोंग से share करेंगा कि एक question को आपने attempt कैसे करना है एक question को लिखना कैसे है किस तरह start करना है अगर introduction देना है तो introduction के अंदर क्या चीज़े mention करेंगे ठीक है अभी फिलार for the time being important questions load down कर लेंगे आप लो जो big bang theory है उसको mostly तीन parts में divide करेंगे जो सबसे पहला part आपका होता है that is singularity second number पे cosmos and finally you have today, today means future future of universe dear students, आप लों के पास ये तीन major areas है singularity, number two cosmos and number three is future of universe आपने इन तीन चीज़ों के उपर focus करके big bang theory को explain करना है future of universe में open model है, close model है उसको हम बाद में discuss कर लेंगे तो big bang theory इस तफ़ा के लहाज से काफी important topic है number two, अगर process of nature में देखा जाए कि कौन सा topic important है that is solar eclipse and lunar eclipse solar eclipse and lunar eclipse बोथ ही जदा important topic है इस तफ़ा के लिए ठीक है, similarly natural hazards and disaster में अगर आप लोग देखेंगे तो that is tsunami tsunami, earthquake और उसके अंदर अगर further में important है का आप लोगों को topic बता दू तो that would be biogas plots energy from biomass, energy from biomass, उसके पाद आ जाता है आप लोगों का modern material, modern material में अगर देखा जाए कि कौन चीज important है, तो modern material में आप लोगों के पास है, जो important element है, number one vaccine, number two antibiotics, similarly number three is fertilizers, यह इस तफ़ा के लिहाद से काफी important areas और chemical bonding इस तफ़ा के लिहाद से इतना important area नहीं है, तो ऐस सच आप इसको इतना focus में रखने की ज़ूद, तो देखें, जिन students ने, जो 2022 में appear हो रहे हैं, जो 2021 में appear हो रहे हैं, तो obviously a difference है दो लोगों के दहरे हैं, तो एक चीज़ आप लोग अपने जहान में रहे हैं, जो 2021 में appear हो रहे हैं, 2021 में जो लोग appear हो रहे हैं, उनके लिए एक चीज़ अपने आप लोगों ने अपने जहान में रहे हैं, कि यह चीज़ इंपॉर्टन है, और 2022 के लिए obviously वो चीज़े चेंज हो जाएंगी, एक दफ़ा overview ले लें, कि देखें कोर्स कितना lengthy है, और उस lengthy कोर्स को cover करने के लिए और आप 10-10, 12-12 या 2-3-3 किताबे पढ़ेंगे, तो वो आपको फायदा नहीं दे लिए, आपने एक ए बुक को refer करना है, और उसी बुक को अच्छे तरीके से prepare करें, यकीन जाने इसमें आपके अच्छे marks आजएंगे, इसमें और कोई चीज रिक्वार्ड नहीं होता है, मैत के questions का जो concept एक बुक में जो दिया हुऊ, दूसरे बुक में भी वही same concept होगा, वो concept change नहीं होता है, तो यह चीज़ आपने जहन में रखनी है, concept हमेशा same रहता है, सिरफ आपने concept अगर स कौन से अरिया important है, तो दाट वोड़ भी है, सेकेंड एरी के तरफ हम मूव करते हैं, फिजिकल साइंसे के बाद, नमबर टू इस इन्वार्मेंटल साइंसे, तो हम क्यूंके आपका इन्वार्मेंटल एक important area है, ठीक है, यह हमेशा से important है, इसमें से जादा चीज़ा है, पुछी जाती है, सो इसे हम environmental sciences के उपर move करेंगे, next आपका area है, environmental sciences, मैं आपको end में explain करेंगा कि biological sciences क्यों इतना इन्वार्मेंटल साइंसे, इन्वार्मेंटल साइंसे, इन्वार्मेंटल साइंसे भी similarly बिलकुल सेम चीज़ है, अगर इसके questions को मोस्ट जी देखा जाए कि कौन-कौन से questions important है, तो उन में आप लों के पास जो सबसे पहला area आ जाता है, that is acid rain, acid rain is very important area as far as 2021 exams are concerned, number two, global warming, global warming, climate change, greenhouse effect, तेक है यह मैंने mostly classes में explain किया हुआ है, कि अक्सर वो paper में, देखे हमें यह पता है कि global warming की, जो है dark side हमें पता है, negative side हमें बहुत ज़्यदा अच्छे तरीके से पता है, तेक है dark side हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है, वो paper में mostly दे देता है, green house effect is a blessing, question paper में वो दे देता है, जब ऐसा question आ जाजाएगा, तो हमने कैसे उसको attempt करना है, अक्सर वो दे देता है, sunny side of global warming, अगर देखें वो simple plain question दे देता है, तो वो obviously different हो जाएगी चीज़, ठीक है, इसी तरह green house effect is a blessing, जब ऐसा question आ जाएगा तो obviously चीज़ें different हो जाएगी, तो इन चीज़ों को attempt करने के लिए आपको different criteria चाहिए होता है, ठीक है, इनको concept को इनके समझने के लिए different angles है, जिस तरह मैंने आप लोगों को बेश्टर classes में पढ़ाया के green house effect is a blessing, जब भी आजए तो याद रखें, वो natural green house effect को refer कर रहा होता है, और उसके अंदर mostly आपके दो points आ जाते हैं, जो अर्थ का 15 degree cell system temperature maintained है, और नमबर टू जो photosynthesis का process है, वो सारे का सारा आपका green house effect की वज़े से हो, ठीक है, तो blessing की वज़े से यह आपका, blessing का अगर आज ही तो आपने ये चीज़ें लिखने होता है, नमबर next नेक्स्ट आप लोगों के पास है ozone depletion, ozone depletion, जिस तरह अगर आप topic इस topic को देखें हम, कि ozone depletion को हम पढ़ने लगें, तो अपसर पेपर में पूछता है कि what do you understand by the concept of ozone depletion, तो इसमें परशान होने की कोई बात लिए, कोशिश करें कि देखें, मैं आपनों को आज एक छूटी सिवाबत आ जेता हूं, जिस subject के paper को आप attempt कर रहे हैं, जिस subject के भी paper को आप attempt कर रहे हैं, उस subject को आपने जब attempt करना है, तो उस subject की language में attempt करें, हर subject की एक technical language है, जिस तरह general science and ability जो है, इसकी एक technical language है, similarly, आप gender study देखें, पाक अफेर देखें, current अफेर देखें, कोई भी आप paper उठा के देखें, एक चीज़ है, हम technical language है, अगर आप उस subject को उसकी technical language में answer करेंगे, तो आपको फायदा होगा, अगर आप नहीं answer करेंगे, तो आपको कोई फायदा नहीं होगा, अगर आप बिल्कुल plain ही language लिखते चले जा रहे हैं, तो आपको फायदा नहीं हो, वो आपको marks नहीं देगा, point clear हो रहे हैं, तो ये चीज़ आपने अपने जहिन में रखनी है कि जब भी question को attempt करना है उसके technical language में attempt करना है अब for instance ozone depression का concept आ जाएगा कि ozone depression हो के सार रही है तो एक line के अंदर या दो lineों में आप इसके mechanism ये reaction को explain कर दें कि कि जब solar radiation fall करती है cfc's के ओपर वहाँ से chlorine का item निकलता है वो chlorine का item जब ozone के molecule के साथ interact करता है तो वहाँ से chlorine monoxide बनती है और chlorine monoxide जब nascent oxygen के साथ interact करेगी तो जिसके ज़से chlorine का item दुबारा आ जाता है और oxygen का molecule separate हो जाता है तो इसको दो lineों में explain करती है यकीन जाने आपको उस examiner को clarity हो जाएगी कि हम इसको zone depression का मतलब पता है इसको समझ है कि behind the scene story क्या जल रही है ठीक है तो उस चीज को explain करता है और उसके बाद वो mostly पूछ रहता है कि remedial measures क्या होते हैं तो मैंने एकसर class हमता है remedial measures जब भी दे रहे हो तो कोशिश किया करें कि तीन levels पर जाके उन चीज़ों को study किया करें नमर one individual number two national और number three international इन तीन levels पर जाके हमेशा कोशिश किया करें remedial measures को explain कि इंडविच्यूल का मतलब यह कि इंडविच्यूल लेवल पर मैं क्या कर सकता हूं point layer हो रहा है मैं जितने भी body space, aerosol space यह जितने भी use कर रहा हूं इन के use को minimize करो तो individual लेवल पर मैं यह कर सकता हूं थाकि जोन डेप्रेट ना करें national level पर हमेशा क्या होते है national level पर जब भी बात की जाएगी तो याद रखेंगे policies की बात की जाएगी act की बात की जाएगी rules की बात की जाएगी regulations की बात की जाएगी national level पर हमेशा कि laws बना रहे चाहिए बैट और similarly international level पर जब भी आप बात करेंगे तो हमेशा हम conventions की बात करते है कि कौन-कौन से conventions हुएं कि ozone depletion के लिए कौन-कौन से conventions हुएं ozone जो deplete हो रही है उसको बचाने के लिए prevent करने के लिए कौन-कौन से conventions हुएं तो Montreal Protocol ठीक है number two इसे तरह London Agreement number three Copenhagen Treaty तो यह कौन से यह conventions हैं जो के international level पर हुएं हमेशा इन तीन लेबल्स पर आप इनको डिवाइड करें इंडिविज्व पर तो आपको अल्टिमेटली आप कोई विए question attempt करें तो आपको समझ आजएगी कि किस जो है किस एरिया में कितने remedial measures है किस एरिया में कितने remedial measures point clear होगे similarly next आप लों के पास है जो यहां से important है that is clean development mechanism cdm clean development mechanism article 12 of Kyoto protocol जो article 12 Kyoto protocol का that is very much important clean development mechanism similarly water pollution as a whole problem कहां पर आती है यह चीज़ी समझ नहीं है problem यहां पर आती है हम जब question attempt करें तो water pollution हम देखते हैं तो एक दोब आप लोगा ने देखा होगा कि पास पेपर में question आया हुआ है 2017 में आया था गालबन तो उसमें यह पूचा गया था जी what is water pollution थेका उसके causes क्या है उसके effects क्या है तीन चीज़े होगी चोथा नमबर पे पूचा उसने के measurement method क्या है और पाच्छा नमबर पे पूचा के वताए कौन से कंट्री जिसमें ज़्यादा water pollution कौन से कंट्री जैसे जिनमें कम water pollution तो five marks का question है उसमें पाच चीज़े डिमांड कर लिए और हम क्या करते हैं हम पहली दो से तीन चीज़ों को ज़्यादा वेटेज देते हैं और बाकियों को इससे जारा छोड़ के रखना शुरू करें तो हर एक चीज़ का अधियरंट्स लांड्फिल एंद इंसिनरेशन तो ये इन्वार्मेंटल साइसे के इंपॉर्टन टॉपिक थे और यह फिजिकल साइसे मैंने दो आप लों को टॉपिक्स बता दिए कि इंवार्मेंटल साइसे से कौन से टॉपिक और फिजिकल साइंसिस से को है नेक्स्ट आप लोग का जो एरिया आ जाता है और इस झायल साइस तो फूर साइसि आपके पास ए अक्सर क्लास फूर्श में भी बताब कि प्रूर को से याद रखेंगे आप लोग पास टोटल फूर को सिंदुटर तर्व जो कि हमेशा जी लिह कॉलेस्ट्रोल विद रिस्पेक्ट टू हार्ट टैक यह कार्डियो वास्कुलर डिजीज ठीक है और लास्ट में जो एक टेपर बोज़ेद इंपॉर्टेंट है और यह मोस्त इस्टूर्ट्स को भी पता होगा कि जितने भी आपके वन पेपर सब्सक्राइब करने तो मैं आपको जो कहूंगा उस उन स्लाइड्स के इंदर जाके आपको एक टेबल नजर आएगा जो के वाइटमिन का टेबल है उस टेबल को मेंबराइज करें कि क्या सोर्सीज है इन चीज़ों को अच्छी तरह करें तो टोटल आपके पास फोर ये एरियास हैं जो के फूर्ट साइसे से हमेशा के लिए आसे इसके इलावा कोई चीज़ इंपॉर्टन नहीं फूर्ट साइस को कर देख लिए फाली आपके पास एंड में आ जाता है कंप्यूटर एंड आ इटी के पोर्शिन के लिहास से हमेशा से फाइबर आप्टेक्स इंपॉर्टन रहा है और सिकन्ड नंबर पर जीपीएस और थर्ड नंबर पर इडाल ये तीन टॉपिक इस तफ़ा के लिहास से इनके वरकिंग प्रिंसिपल अब एक पॉइंट जहिन में रखें कि हम क्या क बाइस के बाइस करें के बाद की आप्लिकेशन क्या है वह बड़ी सिंपल सी होती है जब आप वरकिंग प्रिंसिपल पढ़ रहे होते हैं तो उस्ति अपने लिए पर प्रिंसिपल्स के इलावा कोशिश करें कि बागी इनके application क्या है वो बड़ी simple सी होती है जब आप working principle पढ़ रहे होते हैं तो उसे में है आपको application का भी समझ आ जाती ही कि क्या इसके application नेक्स आप लोगे पास आ जाता है dear students जो है AI artificial intelligence artificial intelligence के positive impacts as well as negative impacts दोनों को study करें दोनों को अच्छे तरीके से देखें कि कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है इस तफ़ा के लिए से अगे नेगेटिव इंपक्ट से आई कि बहुत सब्सक्राइब नेक्स आप लोगे पास आजाता है कंप्यूटर बसे और फॉर्ट और लास्ट में आजाता है रैंड डॉम के यह जर्नल साइस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चिंज मैंने वार आपने को बिदा इन क्वेश्चिंज को मैं एंड में क्वेश्चिंज रो ना अभी आप मूंगे कुष्चिंज आ रहे हैं अब लिंग कर देंगे मेरा इंशनला ठीक है आप लोंके गुरुप में लिंग शेर कर दिये जाएं तो जो अगें यह आपके जर्विश्चिंज के इंपॉर्टेंट एडिया आपने इनको अच्छे तरीके से कहाना थे ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट जो आपनोंके पास क्यों नहीं इतना पढ़ा है तो मैं आप लोगों को गें बतारों जितना भी आपका बायों का पोश्चिन था 2016 से पहले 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 का एडिया तो उस टाइम बहुत ज़्यां इंपॉर्टेंट एडिया कंसिडर किया थी कि मगर अब 2016 के बाद इससे इतने जादा प्वेश यह तीन हमेश्चा से इंपॉर्टेंगी है पेटाइटिस और एक जो बायोजिकल साइंसे के एंड पे लिखा हुआ है एंड पे आप लोग जाकर देखेंगे तो वहाँ वहाँ पर आपको नजर आएगा न्यू मेथर्ट पॉर्ड़क्शन आफ बायो फ्यूल यह आपकी ज यह आपका सार है उसके पॉइंट अफ फ्यू से यह मिस्प्लेस इसको हमें रिन्यूएबल इनर्जी रिसोर्सिस में प्लेस करना चाहिए ठीक है क्योंकि यह अगें जो इनर्जी प्रोड़क्शन का मेकानिसम है तो इस चीज को आप अपने जहीन में रखने ठीक है इसका सब्सक्राइब करें तो यह सारे का सारे जितने भी एरिया मैंने बताई इनको आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपेर करें नेक्स्ट आपनों के पास आ जाता है जो जनर्ल अबिलिटी का पॉर्शन है जो मैत का पॉर्शन है उसके लिहाज से कौन-कौन से चीज़े दोबार पता रहा हूं पार्टनर्शिप और इन्वेश्मेंट के को इस तफ़ा के लिहाज से बहुत जदे इंपर्टन एंवेस्टेंट आफ्टर सिक्समंट्स इंवेस्टिक देस अमांट तो यह जो आमाउंट वाली आपके पास जितनी भी यह जो पार्टनर्शिप तो यह वाना जो प्रॉब्लम पास आ जाते हैं लिनियर इक्षिशन भी इस तफ़के लिहाद से बहुत ज़दे इंपॉट्टेट इस तरह वह लास्ट आप लोगों के पास एक वह ज़दे नैटीन में एक क्वेश्चन आया था अब फार्मर की इप तोटल ऑफ तो यह वाला जो क्वेश्चन का लिनियर एक्वेश्चन एक इन वेरी इंपॉटेंट इसे तरह आप लोग लिए से गरते हैंगे तो आप लोगों को पेपर में जर आएका मुईज वस्तॉइब वन नाइट तो यह आपका टुज़द निए वे सब्सक्राइब करने को कहता है पेपर में आप लोग के लिए तो आपने सिर्फ तीन चीज़ों को लिखना होता है में मीडियन और मार इन तीन चीज़ों को आप सेंटरल टेंडिंसी में एक्सप्लेंड करते हैं और हमेशा पेपर में जब भी वह आपको गृप डेटा की फॉर्म में अगर कोई डेटा दे देता है उसको कहता है फ्रिक्वेंसी टेबल बनाए इसका तो फ्रिक्वेंसी टेब करें तो हिस्टोग्राम जब ड्रॉ करने के लिए जाएगी तो हमेशा देखेंगे उसी फ्रिक्वेंसी टेबल को यूज करते हुए आप इस्टोग्राम डॉप ठीक है चोटी-चोटी चीज़े हैं जो के बड़ी इंपॉर्ट नेक्स जो एडिया आपनों के पास इस अगर आप लोग इसकी साइट पर जाएंगे वहां पर एंड में जाके आप लोगं को एक मैथ का चोटा सा पॉर्शन नजराए उस मैथ के पॉर्शन में में मेरे बेनों भाईयों आपको इनलेटिकल पॉर्शन को नमबर वन मैंने इसको डिफरेंट पार्ट में नमबर टू आप लोगं के पास जो डार्ट सैंट वले कॉश्टन है कि दिस बाइन वाक्स इस मेंटर तो इस तो यह आप पर क्वेशन होता है यह फाइव मर्ट का मुश्ट दिया आपके पेपर में अप्लेपर हो जाए नमबर ठूब तो नमबर थी आपनों के पास आज़ बनानी होती है जिस तरह यह आपके mostly questions आपके पेपर में भी अप्येर हो चुए है तो इन पार्ट में मैंने इसको डिवाइड किया हूँ और हर एक question के आगे उसका solution आपको define कर दिया गया है mention कर दिया है तो हर चीज़ आप लोंके बिल्कुल सामने हैं तो उस math के portion को आप लोग डाउनलोड करें और बिल्के जब आप पूरी slides को डाउनलोड कर लेंगे तो आपके वास math का portion भी आजएगा तो जो कि आप लोगों को बड़ा तो यह एक मैंने आपको general overview दे दिया पूरे के पूरे syllabus का इस ताफ़ा के लिहां से कूंसी चीज़ें important और कूंसी चीज़ें important नहीं अब हमें question को attempt करने का तरीका कोई भी question जब हमने attempt करना है तो उसको कैसे attempt करना है किन-किन चीज़ों को आपने अपने जहन में रखना है तो सबसे पहले आप लोगों को नहीं यह चीज़ अपने जहन में रखनी है कि जो भी question आप attempt करेंगे उसके लिए proper introduction होगा और proper conclusion start with proper introduction and proper conclusion introduction के अंदर again आप लोगों को समझ है इस चीज़ कि कि जो भी चीज तीन एक लाइन का होगा इससे जादा लाइन का नहीं रखना है कि इसके सेंटर में कहले है जैनल साइस और अबिलिटी के questions को attempt कैसे करना है ठीक है number one आप कोशिश यह करेंगे कि maximum number of headings को utilize maximum number of headings को क्या करेंगे यूटिलाइज करें जतनी headings utilize कर सकते हैं और headings आपकी plain headings नहीं होनी चाहिए ठीक है जैसे आप लोग heading देते हैं harmful impacts ठीक है remedial measures यह बड़ी plain सी heading है कोशिश करें कि आपकी जो heading हो that should be comprehensive in nature यह हमेशा से में हर क्लास में बताता हूं कि heading आपकी comprehensive होनी चाहिए ठीक है heading पढ़के ही समझ आ जाने चाहिए examiner को कि आप अपने paragraph के अंदर किस शीज को explain करने जाने और किस शीज को आप weightage देने जाने ठीक है तो comprehensive heading होनी चाहिए comprehensive heading के उपर focus करें ठीक है नमबर टू कोशिश करें general science and ability के हर question के अंदर लास्मी तोर पे एक डागराम करेंगे general science and ability के हर question के अंदर लास्मी तोर पे डागराम करेंगे डागराम नहीं तो flow chart आप लास्मी तो ठीक है मैंने आप लोगो तीन चीज़ें बता दी नमबर बन प्रॉपर इंट्रोड़क्शन प्रॉपर नमबर टू आप लोग headings को utilize करेंगे आप flow charts को utilize करेंगे ठीक है हर question के अंदर ये utilize करें और नमबर थ्री आप से जो चीज़ दिमांड की विए उसको आप explain करेंगे in the form of headings ठीक है बुलेट फॉर्म में बुलेट पॉइंट में जो लोग answer लिखते हैं वह acceptable नहीं है ठीक है कोशिश करेंगे पूरे पूरी sentences के form में answers ठीक है flow charts बनाई ज्यादे ज्यादा यकीन जाने आपके जो marks होंगे वह बाकी की बाकी लोग के निसमें बहुत जादा difference करेंगे तो यह आप लोगों का जो एक किसम का overall मेंने आप लोग को एक overview दे दिया कि पाक अफेश में क्या चीज इंपॉर्टन है जो साइस के कौन-कौन से इस इंपॉर्टन है जनरल अबिलिटी के कौन-कौन से इस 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 इन दोनों को हमने briefly discuss कर लिया और इन चीजों को हमने है जिए हैंडेर्स करें उसके वाम से कुश्चन देए हैं यह अच्छा एक और मैं छोड़ी सब्सक्राइब यह जो जो नेम है यह अपने प्रॉपर नेम से इंपर होता कि हमें समझ आ जाए कि कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क वह अदेवान वर भड़र उट्रो बनकौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कन-कौन-कौन-कौन-कौ bluff, Interesting. मैं और आपको जमेंट प्लम इसके प्लम मत्याओं से नहिसे जी आपके आवाज नहीं आ रहे हैं जी नसीर क्या क्वेशन है आपका जी आपके आपके बुलेट पॉइंट्स नहीं बनाएंगे बुलेट के जगा आप एक संटेंस लिखे देंगे और जो इंपोर्टेंट पॉइंट होगा उसका कलर चेंज करके लिखे देंगे नसीर नसीर मैं यह कह रहा था आपको पैराग्राफिक डिवलेपमेंट में जर्ल साइंस इंडबिलीटी इतना जदे कर दिए तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे उसके लाव आपको मार्क्स नहीं है नसीर आई होप मैंने आपके क्वेश्चिन का अशर कर दी अगर कोई और कुछ लिए नहीं सर यहीं था थैंक यू जी साधिया वच्छे क्या कोशन है आपको इसको टॉपिक को डिफाइन करने के लिए इसकी डेफिनिशन देना ज़रूरी है अगर कोई भी टॉपिक करने के लिए त्री लाइन काफी है अगर जनल साधिया अबिलिटी के लिहाज से मैं कहूं तो पोशिश करने के जो लक्षन है उसके अंदर आप जो भी टॉपिक है उसको डिफाइन करके चलें तीक है क्योंकि इसके अंदर तो बिल्लुपिल स्ट्रेट पॉर्वर्ड चीजे होती है कि यह चीज है और इसका यह आंसर ठीक है फर्दर आपको अनॉलोजी बिल्ट करने के जरूरत लिए अब हम पर दोबारा इनी टॉपिक्स को मैं अगर कहते हैं तो एक एक करके कर देता है थोड़ा थोड़ा करके किस टॉपिक के अंदर कौन सी चीज इंपॉर्टेंट है उनको आप लोग लाजमी लिखेंगे तो आपको मार्क्स मिलेंगे उसके लावा आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे ठीक है कि अज़िए अज़िए अमार हम रिजवान हम कोशिश करते हैं बिग बैंग त्योरी को एक्स्प्लेइन करने की ठीक है और बाकी जितने भी एलिमेंट से जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको भी एक्स्प्रेंट करने की ठीक है जी आप में सब्सक्राइब करने की कुश्च्छन नसीर अगर आपके कुश्च्छन का आंसर हो गये तो करने हैंड दाउं करने डापिन यह जी खुच्छी क्या क्श्च्छन है आपका अ सर आप यह जी डिवलेपेंट मेकैनेजम इस फ्रेंग कर से थोग जी ती को थैंक है सब्सक्राइब को इसको क्ष्च्छन है मैं यस बचे म्यूट करने है जी रभी वोचे क्या कुश्चन आपका असलामेकुम सर जी वालेकुम सर काइंड़ी मैट्स का भी थोड़ा सा एक बर ओवर्वियू दे देंगे एलसी एम रेशियो प्रोपोर्शन और वर्ड प्रॉब्लम्स हिंके वो काफी कंफ्यूजिंग हो जाती हैं सर उनको पुस्टार्फ तरह रिखली हैं साथियु पूस्टार्फ, हम इसाथियू तो उसको भी हम देख लिए ठीक है तो मैं और questions के लिहास से आप लोगो करवा हूँ Thank you sir मुझे जी पांच मिनिट लें पांच मिनिट बाद हम स्राथ करें स्राथ करें लें लेंगी करें झाल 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 अगेन हम यहीं से दुबारा स्टार्ट करेंगे यहाँ पर हमें कुछ टॉपिक्स की मैंने चैट बॉक्स आपके जो है चैट बॉक्स उसको लफ साइड पे खोल लिए तो इसका जो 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 क्वेश्चन होगा करें लिए इसके अंदर टाइप करते रहेंगे तो मुझे बताते जाएंगे साथ-सार तो हम उनको चेक करते करना है तीन एंगल में एक्सपेंद करना है तीन लेवल्स पे जाके में नमर वन सिंगुलारिटी नमबर टू कॉस्मोस और नमबर थ्री टूड़े टूड़े means future of universe मैंने यह आप लोगों को पहले यह बता दिया future of universe ठीक है हम इन तीन लेवल्स पर जाके इसको discuss करेंगे singularity cosmos and today singularity का मतलब क्या है कि entire universe was inside a bubble और suddenly अक्सर जिस तरह यह मेरी slides में भी देखें लिखा हूँ explosion यह explosion नहीं है दरसल यह आपकी expansion है expansion expansion कौन सी होती है जिसको हम पढ़ने accelerated expansion there was accelerated expansion accelerated expansion होई थी ठीक है singularity में तो हम यह सार रख देंगे कि entire universe was inside a bubble फिर क्या होती है जो है accelerated expansion होती है accelerated expansion होने के बाद matter and anti-matter की formation होती है finally वो अपने आपको destroy करते हैं फिर formation of hydrogen atom होता है और उसके बाद helium atom बन जाता है और finally formation of other celestial bodies ठीक है यह आपका जो कॉस्मोज है कॉस्मोज का मतलब कहा है पहले सीज को समझे लें अगर आप इसकी definition को देखें कॉस्मोजी है क्या astronomy कॉस्मोजी और astrology तो कॉस्मोजी आपके पास क्या होती है जिसके अंदर यह आपको जितना भी आपके universe का matter है जितनी भी आपकी energy है उसके evolution के बारे में उसकी energy origin के बारे में उसके structure के बारे में जिस branch of science में पढ़ा जाता है उसको cosmology पढ़ते हैं तो universe के evolution के बारे में origin के बारे में structure के बारे में जिस branch में हम पढ़ते हैं उसको हम क्या पढ़ते हैं cosmology तो यहाँ पर दरसल हम अपने जितने भी हमारा universe है उसके origin के बारे में चेक कर रहे हैं, उसके structure के बारे में चेक कर रहे हैं, उसके function के बारे में चेक कर रहे हैं, तो cosmology के आपके पास यह होता है, और finally आ जाता है today, today को जब भी explain करते हैं, तो इसको आप लोगों ने explain करना है future of universe हमेशा, कि future of universe open है या closed है, mostly यह दो models है, number one future of universe is open and other one is future of universe is closed, तो एक चीज़ बड़े दिहान से देख लें कि future of universe open है, यह close, close होला क्या कहता है और open वाले जो school of thought है, वो क्या expect, जो close होला school of thought है कि future of universe is closed, इसका मतलब भी एक ग्रेविटी attract करती है चीज़ों को, ग्रेविटी क्या करती है attract करती है चीज़ों को, ठीक है, हमारी universe of force of attraction प्रेज़ेंट है ना, तो ग्रेविटी की attraction के वज़े से object एक दूसरे के twirl move कर रहे है, जिसके वज़े से क्या है, एक टाइम है का वो एक दूसरे के साथ, बिलकुल एक point पर आके, इस तरह एक point पर आके, वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, कनवर्ज हो जाएंगे, और सारे का सारे सिस्टम क्या कर जाएगा, कॉलाप्स कर जाएगा, और दूसरे यह है close, future of universe is close, और दूसरे future of universe is open, open का मतलब क्या होता है, कि देखें, आइंस्टैन ने यह कहा था, कि हमारे universe में एक और force प्रेजेंट है, जो के counter करती है force of gravity, देखें gravity का क्या काम है, जिसने दो objects को एक दूसरे के twird move करना है, क्योंकि यह force counter कर रहे है force of gravity को, इसका मतलब यह है, कि object को यह दूसरे, एक दूसरे से का मूफ कराएगी, अवे मूफ कराएगी, point clear हो गया, तो यह, इस concept में क्या कहा गया था, कि object एक दूसरे से अवे मूफ कर रहे है, जिसके वज़े से हमारा universe क्या कर रहा है, expand कर रहा है, हमारा universe क्या कर रहा है जी expand कर रहा है point clear हो गया तो इसके अंदर जो ये बात अब समझनी है इस चीज़ को आपने जब explain करना है तो याद रखेंगे dark energy के थूँ explain करेंगे इस concept को जब आप explain करेंगे ना तो dark energy के concept के थूँ explain करेंगे कि dark energy की जो पहले value calculate की गी कर रही है और dark energy के बारे में अगर किसी को नहीं बता तो dark energy is the property of empty spaces ठीक है dark energy is the property of empty spaces तो object जब एक दूसरे से away move करेंगे तो उतनी ही जादा देखे पहले ये दो object एक दूसरे के करीब देखे जब एक दूसरे से away move करेंगे और इसका मतलब है उतनी dark energy की value increase करेगी और इसका मतलब क्या होगा finally and ultimately हमारा future of universe is open point clear होगे कि हमारा future हमारे universe क्या कर रहा है expanding in nature expand कर रहा है ठीक है तो हम इसको तीन लेज़ पर जो है describe करेंगे singularity cosmos and future of universe singularity में हमने बता दिया कि entire universe was inside bubble cosmos में हमने यह बता दे कि इसका origin क्या है यह बना कहां से यह आया कहां से point clear होगे तो हमने बताये कि formation of cooling हुई formation of matter identity matter हुए उन्होंने एक दूसरे को annihilate कर दिया annihilation के बाद आपके पास hydrogen atom की formation हुई helium atom की formation हुई और बागी celestial objects की formation और जो सब ज़दा important है that is future of universe अक्सर paper में directly push जाता है कि future of universe को explain करें तो future of universe हमेशे याद खना मैंने शुरु में आप लोगों को बताया था कि हर subject की अपनी technical language है general science में हर question की अपनी technical language है जिस तरह physical sciences वोले question है उनकी अपनी technical language है जो environmental sciences वोले question है उनकी अपनी technical language है जब आप environmental sciences के questions को attempt करें तो environmental pollution जब भी आजए तो आप जितने भी देखें एक छोटी सी बात करें आप 2016 से लेकर 2020 तक के पेपर चेक कर लें और उन में चेक करें कि जो आपके atmospheric pollution के प्लूटेंट जो given है that is COX, SOX, EMNOX, Particulate, Metatropospheric Zone, Dioxane ठीक है यह आपके जितने भी दिये हुए, इनसे कितने question आई है, तो इनसे कोई question आपका paper में पूचागा, तो इनका पढ़ने का फाइदा क्या होता है, यह point समझने है कि इनको हमने फिर पढ़ना क्यों है, देखें जब आपको ऐसे drain कहता है न, explain करने जब आपको कहता है, green house gases explain करें, जब आपको कहता है कि ozone depression को explain करें, तो उस time पर जब आप explain करेंगे चीज़ों को, तो with the help of these pollutants explain करेंगे, आप बताएंगे कि आप acid drain के concept को उस time तक नहीं समझ सकते, जब तक हम इन तीन COX, SOX और NX को नहीं समझने, point clear हो रहें, similarly, आप next move करेंगे, green house gases को जब explain करेंगे, तो similarly pollutants का आप reference देंगे, जब तक आप pollutants का reference नहीं देंगे, तो आपको paper में marks नहीं मिलेंगे, similarly जब big bang theory को explain करेंगे हम, तो हम dark, जब future of universe को explain करेंगे, तो हम dark energy का reference नहीं देंगे, तो हमारा question incomplete होगा, हमने उस चीज को explain ही नहीं किया, तीक है, यह हमने एक diagram देखी है, यह हमारे पास एक diagram है, जो कि हमें समझ आती है, कि देखें, यह हमारे universe, एक object एक दूसर से away move कर रहे हैं, जब वो away move कर रहे हैं, तो expand कर रहा है हमारा universe, हमारा future of universe is open, it is not closed, यह चीज़ जहन में रखेंगे आप, future of universe is open, तीक है, तो this, this was big bang theory, तीक है, अगें, आप start करेंगे proper introduction से, big bang theory के एक बारे में explain करेंगे, और खुदा का वास्ता है, पेपर में explosion नहीं लिखेंगे, it was accelerated expansion, it was accelerated expansion, यह मैं बता रहा हैं, तीक है, आप again, उसके अंदर जो introduction होगा, उसमें बता देगेंगे, कि हम इन तीन basis के ओपर इसको explain करेंगे, तीक है, singularity, cosmos and future of universe, उसके बाद पर तीन headings को explain करेंगे, और finally पिर जब conclusion लिखने में, तो conclusion में हम बता देगे, कि हमारा future of universe, पहले हम discuss कर चुके होगे future of universe को, मगर हम बता देगे, जो ज़्याद है applicable है, that is open model, क्योंकि Einstein का जो concept है, dark energy से related, ठीक है, अगर आप लोग में लिखेंगे, तो आप लोग को यह सारे के स concepts इसके अंदर नजर आज़े, ठीक है, तो composition of universe के अंदर dark energy and dark matter, ठीक है, this is dark matter, ठीक है, उसके बाद dark energy, ठीक है, ideas to explain dark energy, यह सारी के सारी चीज़े हैं, उसके अंदर आपको मिल जाएगे, तो this was first concept that was dark energy, sorry, big bang 3, next आप लोग के पास है, जो मुझे कहाँ के explain करेंगे, that is clean development mechanism, Kyoto protocol, next plane कर देता हूँ, again, इसका paper में किस point से question आता है, किस angle से question पुछ जाता है, दोनों चीज़ों को हम check कर लेंगे, आपके पास है, जो आपके पास है, जो आपके पास है, that is international emission trading, ठीक है, यह आपके पास तीन जो है area, हम सबसे पहले area को देख लेते हैं, that is joint implementation, इसको मैं explain कर रहा हूँ, इसको दिहान से समझ रहेंगे, जब यह समझ आ जाएगा, तो इसी concept को हम दोबारा समझेंगे, आर्टिकल 12 के लिए clean development केंज़ेंगे, देखें, joint implementation, जो Kyoto protocol के अंदर सबसे बड़ा loophole है, that is common but differentiated responsibility, common but differentiated responsibility, अब इस concept को समझ लें, इस concept को जब भी मैं explain करता हूँ, तो इसको मैं दो lines में, या दो areas में divide कर देता हूँ, number one, common responsibility, देखें, हमारी common responsibility तो यह है कि हमने green house gases की emissions को reduce करना, common responsibility क्या है कि green house gases की emissions को क्या करना है, हमने reduce करना है, मगर differentiated वो कहाँ पर हो जाती है, वो वहाँ पर differentiated हो जाती है, कि हमने जो responsibility है, जो numberism का concept आया था, जो main responsibility है, वो developed world के ओपर डाल दी, कि भाई हमारी atmosphere को तो developed world ने pollute किया है, point clear हो रहे, तो हमारी atmosphere को जब developed world ने pollute किया है, तो main responsibility ही वो ही है, तो इस वज़ा से developing countries के ओपर कोई liability नहीं आती है, ठीक हो गया, अब इस concept को द्यान से समझें, यहाँ पर आपके पास दो countries हैं, एक industrialized country है, दूसरा भी industrialized country, यह दो industrialized country, for instance, हम assume करते हैं, कि इस industrialized country को target दिया गया कि आप 100 carbon units जो है, वो आप emit कर सकते हैं, तो है 100 carbon के units हैं, वो आप emit कर सकते हैं, similarly, इस case में भी देखा जाए, तो इस country को भी दे दिया गया कि 100 carbon है, कि दोनों को अगर jointly check किया जाएगा, तो आपके पास कितने आज़ेंगे 200 carbon units, कि दोनों को अगर jointly check किया जाएगे, तो यह भी आपके 100 emission कर सकता है, यह भी 100 carbon units की metric ton की emission कर सकता है, ठीक है, तो मैं आपको बड़ी simple language, पहले ताकि इसको समझ आज़ें आप लोगों को, तो दोनों 100 100 कभाई करेंगे 200, अब देखें होता कुछ इस तरह से है, होता कुछ इस तरह से है आप लोगों के पास, कि यहाँ पर यह country जो है, या तो इसको penalty पड़े, ठीक है और second number पर क्या है, इसके पास second option क्या है, that joint implementation को पर adopt कर ले, joint implementation को adopt करने का मतलब क्या है, कि यह country क्या करे, यह किसी दूसरे country में जाए, किसे दूसरी industrialized ही country में जाए, ये इंडस्टिलाइस कंट्री है ये किसी दूसरे इंडस्टिलाइस कंट्री में ही जाए और वहाँ पर जाकर जो इंडस्ट्री लगाए वह उस इंडस्ट्री में जो इनरजी जनरेशन का मेकेनिजम होगा that should be through renewable energy resources that should be through renewable energy resources ठीक है जिसके वज़े से क्या होता फॉर इंसेंस इसकी एमिशन्स रिडियूस होके 90 पर आ जाती है इसके कम थी एमिशन्स तो मैक्समुम जो एमिशन होते हैं वो 90 होती है तो 90 और 110 जब कंबाइन करेंगे तो यह अगें 200 ही आ जाएगा वो टोटल जो है वो सम जो है वो सेम अब यहां से different questions arise होते हैं लोग अक्सर पूछते हैं students अक्सर पूछते हैं कि भाई यह अपने ही country में क्यों नहीं renewable energy resources के factor लगा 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 ल स्टोर्ट्स पूछते हैं कि आर देखो 110 इसकी emissions हो गए इसके 110 emissions हो गए तो अब अब यह क्यों नहीं अपने country में जो है renewable energy resources की industry लगा सकता है तो अब क्यों नहीं लगा सकता उसकी वज़ा क्या अब यहीं समझे लेट को वह तो एकसीड कर गी है लिमेट को पॉइंट क्लियर होगे वह अब रिवर्स तो नहीं हो सकती ऐसा तो नहीं हो सकता कि वह एमिशन रिवर्स हो जए तो इस वज़ा से इसको किस दूसरे इंडिस्टिलाइस कंट्री में जाना पड़ेगा यह आर्टिकल 6 कहता है अगर इसी को ही इसी को ही आप चेंज कर दें कि यह इंडिस्टिलाइस कंट्री और दूसरा भी इसको डिवल्पिंग कंट्री कर दें यह डिवल्पिंग कंट्री कर दें के कर दें कि एक इंडिस्ट्राइस कंट्री दूसरे डिवल्पिंग कंट्री में जाके इन्वेस्ट कर रहा है बाट सेट कोड क्लेर होगे एम आइक ले ठीक है तो दिस वास क्लीन डिवल्पिंग में कहने से पेपर में मोसली पूछे जाता है कि क्या इसकी क्रिटेसिजम है फॉर्म डिवल्पिंग कंट्री कहलवाते है इसको जैसे वो मिशन्स कर रहा है ठीक है जो सीडियम आर्टिकल है हसीव वह आपके पास है आर्टिकल ट्वेल्फ आर्टिकल ट्वेल्फ ऑफ क्योटा प्रोटोकॉल ठीक है तो यह दो टापिक मुझे एक्स्प्लेन करने के लिए कह गए थी आई होप आप सब लोगों को समझ आ गए हमें टाप ठीक है तो अगें आप लोगोंने इस क्वेश्चन को जब सीडियम वाला पश्चर आजे तो इसको टेम्ट कैसे करना है अगें प्रॉपर इंट सबसे बड़ा लूप फोल था that was common but differentiated responsibility. Common responsibility is on developed world. Common responsibility यह है कि हमने greenhouse gases को reduce करना है और differentiated responsibility कहां से है कि हमने main responsibility developed world के ओपर डाल दी कि वही आप लोगोंने emissions की है तो आप लोगों ही reduce करें ने हम reduce नहीं करें ने, developing countries तो इस चीज़ को effect में ही नहीं जाएकर आ रहे हैं इस वज़ा से developing countries की कोई liability तीक है और किसी कोई question तीक है इसके बाद मुझे कहा गया था कि जो math के question है उनको थोड़ा से explain कर दे मैं जल्दी जल्दी आप लोगो math के questions बता देता हूं आप लोगों देख लेंगे जो भी math के question LCM से related पूछे जाएंगे जो भी math के question LCM से related आफ नमर वन साइमेटेनेसली उनके अंदर ये words या तो पहली राइन में या लास्ट राइन में आपको रुजराइक में नमर तू सेम टाइन नमर त्री तोगेदर तो इस तरह के आपको question paper में पूछे जाएंगे हम जल्दी जल्दी इन questions को चेक कर लेते हैं कि कौन से question appear हुए और उनको हमने कैसे solve किया अभी लास्ट टाइम लास्ट इसमें हमरे का ग्रैश कोर्स भी चल रहा था तो इसमें भी मैंने ये पूरे का पूरा कोर्स दोबारा शुरू से करवाया था सारे इंपॉर्टेंट आपको लिटेल से मैंने करवाया था देखें यह बीपार्ट देखेंगे 2017 में आपका question अपियर हुआ कि टेक्स अली 30 मिनिट्स तो मार का पिपर असलम ओनली निज़ 25 मिनिट्स तो मार का पिपर इफ बोथ स्टार्ट मार्किंग अड़ सेम मार्किंग एक 10 a.m. अट वट तैम देविल फिनिश मार्किंग अड़ सेम तेखें यह अब जितने भी questions इस तरह कहेंग यहां पर देहान से देखो आपको 2 टाइम दिये हुए 30 मिनिट्स दिया हुए 25 मिनिट्स दिया हुए कि आप नोगों को कहा नहीं और न होगा है इन दोनों का 30 मिनिट्स और 25 मिनिट्स इंका सब्सक्राइब आपके पास आगया अभी क्योंकि टाइम कम में इस विए से में सौर्व निकरा सकता है कि पुर्शन नहीं तो मैं आपको सौर्व कर रहा कर रहता है तो यह जो टाइम आया होगा ना इसको आपने सिंप्ली क्या करना है यह जो 10 एम लिखा हुआ है इसके अंदर एड़ कर दे लिए तू और जायट किये तो ट्वल्फ पिएम बन के और थर्टी मिनिट्स एड़ कर दे लिए पॉइंट क्लियर होगे तो यह आपके पास LCM का कॉश्चन थे थे के सिमिलर्ली एक और कॉश्चन अपियर होता है 2019 मुईस्चन थे का क्या है around him, his clock ticked every five seconds, this, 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 ठीक है? और इसारा find how, find after how many seconds, all three things happened together again. ठीक है, how many seconds? ठीक है, together again, again होई बहाद है, together again, simultaneously, same time, together. तो यह जितने भी आपके words हैं, यह represent किसको करते हैं? मैं भारता नहीं, यह represent किसको करते हैं? यह represent करते हैं, आपका यह question LCM का है, ठीक है? तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, five, seven and twelve, इनके LCM लेंगे, ठीक है, और आपके बास seconds आ जाजिए, ठीक है, इस question वे आपसे time demand नहीं किया गया, मगर अगर time demand किया गया तो, अगर time demand कर लिया जाता, कि किस time पर यह सारे के सारी midnight, midnight means बारा मचे, ठीक है, रात के बारा बचे, तो बारा बच के साथ मिनिट आपका आथ से, point clear होके, तो यह कुछ questions है, जो के आप लोग ने कहा था, मुझे बता, हमें बता दे, तो यह मैंने आप लोग बता दी, नमबर फूर, नमबर फूर, नमबर फूर, यह मैं लिकमाना भोल गया था, आपनों को, ठीक है, नमबर फाइव, central tendency, ठीक है, तिसमें mean, median, mod, और अगर वहां से, अगर उसने group data दिया, तो आपको उनाखनी इस्टोग्राम और पिक्टोग्राम ट्रॉक अपने को करें, यह difference उनके, तर्म्यान पूछे आपस, नेक्स आपनों के पास, जो है, एक और चीज, यह एक और चीज, दाट इस, set theory, union intersection, यह Venn diagram, ठीक है, and final and the last one is analytical motion, ठीक है, यह आपके important areas के लिए, यह मैने आपनों को प्राज, जी, any questions टेल लॉँए, प्रिक्टोग्राम एक्स्प्लेइन नहीं की, सजाद हम set theory के question की example देख लेते हैं, यह यह दीज टू questions appeared in CSS 2019, यह आप लोगों की screen पर आप लोगों कोई hope नज़र आ रहे होंगे, देखें, universal set आपको दिया हुए, that is whole number from 10 to 20, A set दिया हुए, even numbers, B set दिया हुए, number divisible by 5, write down the numbers of element of intersection B, very simple question, ठीक है, दो elements आते हैं इसके में, similarly, यह बेंड डाइग्राम दे दी है, ठीक है, और इसमें लिखा हुआ है, का जी, A represents American, S represents scientist, P represent politician, ठीक है, तो अब आपने क्या बताना है, American those are politician, but not scientist, मतलब American और politician का intersection बताना है, उनका scientist के साथ ना हो, मतलब American and politician का intersection, that is B, इसका directly B answer लेके देंगे, आपकोछ सिंपर, ठीक है, similarly, scientist which are politician, scientist which are politician, scientist or politician का intersection, F आ गया, but not American, अगर American नहीं हो, जी तो यह F यांस है, ठीक है, यह इस तरह के बड़े plain से question है, simple से question है, इनको complex form में De Morgan's law, उसमें लिजाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, histogram और pictogram में, हाँ, अलीजावे, यह आपके time and work के questions है, ठीक है, वैं आपको उपनी book निखा देता हूँ, उसके end पे अगर आप लोगोने देखा हूँ, जी यह देखें, यह वने questions है, time and work के, A can do a piece of work in 30 days, while B can do it in 40 days, in how many days, A and B working together, ठीक है, यह आपके जो question है, यह सारे के सारे time and work के question, जिसमें हम, अलीजावेद, अगर आपको याद हो, अगर आपने questions किये दे, तो productivity निकालते हैं, productivity of A plus productivity of B is equal to productivity of A plus B, ठीक है, इसका solution भी मैंने आप लोगों के group में share किया, यह 10 questions हैं, और यह maximum, यह वो difficult question हैं, जिनके बाहर से आज तक paper में question ही बूचा जासे हैं, यह, इन questions को अगर आप अच्छी तरीके से कर लेते हैं, तो time and work को कोई question आजे तो आप कभी गलत नहीं करते हैं, ठीक है, इनके अदर वो सारे के सारे concept, ठीक है, कभी card को एक side से पकट है, कभी card को दूर साइट से पकड़ा है, ठीक है, answer बेशिक आपको सेंगे हैं, ठीक है, आप लोगों के जो respective groups हैं, सीरिया, आपको जो questions हैं, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दे कि CSPS की site पर जाएंगे, वहां से आप लोगों के सामने general science and ability आएगा, उस पर click करेंगे, तो पूरी के पूरी slides आपको नज़र आजाएं, वहां से आपको मिलते हैं, ठीक है, general science and ability की slides, plus math का जो portion, ठीक है, और से आप लोगे, उसके बाद analytical portion, जो के conditional questions है, analytical questions के बाद आप लोगे पास जो है, direction sense के question है, ठीक है, ठीक है, जी, again आपको यही कहूँगा, OPPO F7128GB साहब, academic administration से राब्ता कर लें, वह आप लोगों का group मनाएंगे, आप लोगों मुझे कहा था, तो आप लोगों से directly राब्ता तो आप लोगों का group मनाएंगे, उसमें जो भी material होगे, इंशाहला है, आप साहर साहर शेयर करता है, ठीक है, तो यह end में आप लोगे बाद direction sense के questions है, ठीक है, इन questions को अच्छे तरीके से solve करें, ठीक है, 2021 वालों के लिए आखरी आखरी दिने, इनको अच्छे तरीके से कर ल ही हैं, या जो जो आप लोग इस lecture को सुन रहे हैं, आप सब लोग का मिया होगे, ठीक है, और अगर मेरे लाइक को खिदमत हो, कोई चीज ना समझाए, तो kindly feel free to contact any time, ठीक है, इंशाहला, I'll respond, बेशक लेट हो जाता है, तोड़ा सा, मगर मैं respond कर देता हूँ, ठीक है, तो चल मुझे पास प्रेट ने, मैं administration को forward करता हूँ, वो आप लोग को further guide कर देते हैं, कि कैसे, किस तरह lectures को access करना है, और क्या चीज किस तरह है, अच्छा, MCQs के बारे में सुहेल ने मुझसे पूछे, सुहेल पाक MCQs को follow करो, best site है, महाँ पर आपको MCQs नजर आजएंगे, और उस में से भी कुछ areas excluded है, सारे के सारे MCQs आपने अमार नहीं करने है, कुछ areas excluded है, कुछ areas excluded है, कुछ excluded area को हम निकाल देंगे, that's it, ठीक है, सिर्फ यह देखो कि मेरे course के लहाँ से कुछ से import, और उनको अच्छे तरिके से कर लोग अच्छे तरिके से आजएंगे, अच्छे तरिके से अच्छे तरिके से लिए जो आप लोगों को जो भी आप लोगों की queries है, admissions related या जो जो आप लोगोंने lecture को access करना है या जो भी आप लोगों का issue है, वह आपको अब्दुर रह्मान साब काइट करते हैं ने फर्दर, अब झाल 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 जी स्लामेकोब जी स्लामेकोब जी स्लाइब आप पुछनों चाहरे थे आप आप जी अब आप सब लोग के पास आप्शन है अपने आपको आपको अन्मूट कर सकते हैं जी आप पूछ सकते हैं पर आप इस मूटे को कन्कूलूट करने में जी आप जी आप पर अकरम जो सरका भी लाक्वर था इसकों कैसे अक्सेस कर सकते हैं अक्शली नेट वॉक डाउन था तो वह वह सो नहीं पाए यह हमारा Facebook पेज के लाइफ चल रहा है, वहां से आप देख सकते हैं जी सर्थ Thank you अच्छा जी, Dear Students, नमारा next CSS 22 के लिए new session कल से start हो रहा है इसको duration 4 months होगा, on campus classes होगी, हमारा campus G10 वरकस इसलामबाद में है आपके जो दोस्त, कोई भी relatives हैं, जो इसमें interested हो, आप उनको जरूर recommend करें हम उनको बेतरीन coaching देंगे, हमारे free class test और mock exam होते हैं हम student को individually coaching देते हैं, और हर student के उपर हमारा individual focus होता है इन्शाला जब आप आएंगे तो आपको बहुत खुशी होगी, हम आपको बहुत अच्छा पड़ाएंगे Thank you so much, किसी का कोई question हो तो आपके वाँ सक्राइडवी का number है, आप हमसे coordinate कर सकते हैं मैं दे चैट में भी number लिखने लगाँ आपके हमारी Facebook पेज पेज यह वाला lecture जो है यह भी होगा हमारी website पे आपको काके सब्सक्राइड नोड study material मिल जाएगा website पे जो address है वो भी मैं इच्छी message करने लगाँ वो भी आप देख दीजिए Thank you so much झाल झाल झाल